नमस्कार मार्केट सम्माद में आपका स्वागत है इस समय हम नंदन पुरा से जो गड़िया भटक की और जाने वाला मार्ग है वो बीच में खाती बाबा का देवस्थल मंदिर है वो हम आपको दिखा रहे हैं आप देख सकते हैं हमने जहां से के सारे मंदिर दिखाया कर लिए हैं दिखाया दिखाया आज हम देवस्थान खाती बाबा का दिखा रहे हैं आपको यहां पर बहुत दूर दूर से लोग आते हैं अपनी आस्था लेके मननत लेके अपनी मननत मांगते हैं मननत पूरी होती है तो फिर दुबारा भी आते हैं यहां पर नंग पंचमी में यहां पर भारी मेला लगता है जो की कुरोना खाल में इस समय इस बार नहीं लगा है यह आप देख सकते हैं खाती बाबा मंदिर के पुराने मान थें इनका नाम मांद सर्ग ये बचंते बगत जी खाती बाबा के नाम से है हुआ है यह हम आपको पीछे की वह लेकर चलते हैं यह हमारे बबा का मंदर है अनुमान जी का जो अंदर देख रहे हैं आप अनुमान जी विराजमान है हमारे बबा की मुर्ति है जो भक्तों को आशिवाद दे रहे हैं यह सारा खाती बाबा का केंपस है पुरह यह रियक खाती बाबा का है यहां पीछे अखाड़ा बना हुआ है जो कि नांग पंचमी मेला में यहां पर खुश्ती होती है दंगल लगता है यहां पर भारी भरकम शिला रख्थी हुई है जो कि सारे प्यलमान उसको उठाते हैं और इनाम पाते हैं एक काफ़ी पिरशिद देवस्थले खाती बाबा का जहासी में प्राचीन काल से मंदर है यहूँद्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध इस सारा एरिया खाती वावा केंपस का है जो आप देख रहे हैं हम जिस सिला का जिकर कर रहे थे अभी वो सिला आप देख सकते हैं यह सिला रखी हुई है जो कि नांग पंजमी के तिन मेला जब लगता है तो इसी सिला को पहलमान उठाते हैं एक हांस से अपनी गर्धन में डाल कर पर इनाम पाते हैं जो इसको उठा लेता है वो इनाम का पात्र होता है इससे पहलमान की सकती का पता चलता है कितनी ताकत है पहलमान में यह भी एक मा का मंदर है जो आप सामने देख रहे हैं वो भी खाती बाबा देवस्थल्पई है प्राचीन मंदर है यहाँ पर बड़े दूर दूर से लोग आते हैं अपनी आस्था ले गए उनकी मुराद भी पूरी होती है पर दुबारा भी लोग आते हैं कोई कथा कराने आता है कोई कन्या जबाने आता है यह हमारे धासी में पूरा प्रिशिद मंदर है सारे घंटे आप देख रहे हैं विशाल घंटे टंगे हुगे है काफी दूर दूर से लोग आते हैं अपनी आस्था लेके उनकी मुरादें भी पूरी होती है काफी सिद्व मंदर है इस तरह भी आप जो देख रहे हैं यह भोले नात का मंदर है जो हम आपको दिखा रहे हैं यह हमारे भोले नात जी का मंदर है जो भगवान जी है सामने आप देख रहे हैं थोटे से नाधिया और भगवान भोले की पिंडी बनी हुई है हमने आपको पूरा खाती बाबा देवस्तल दिखाया अगर हमारी रिपोर्ट अच्छी लगी हो तो हमारे मार्केट संबाद चैनल को सब्सक्राइब करें शेयर करें कमेंड करें धन्यवाद रिपोर्ट अनल मौरिया जहांसी अब्सक्राइब करें कर दो यद